इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप भी गूगल प्ले स्टोर से कोई एप्लीकेशन डाउनलोड कर रहे हो पर वो आपका एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं हो रहा है, आप कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड कर रहे हो तो वो या तो वो पेंडिंग बताता है या वो ऑटोमेटिक कट हो जाता है। तो उसको हम ठीक कैसे करें, क्या तरीका है इसका, आइए जानते हैं। तो यहाँ पे कुछ तरीके हैं और कुछ चीज़ें हैं जो आपको फॉलो करनी है और ध्यान रखनी है। सबसे पहला तरीका है, यहाँ पे चेक करिए कि आपके फ़ोन में नेट चालू है कि नहीं, और साथ ही में आप ये चेक करिए कि कहीं आपका नेट ख़त्म तो नहीं हो गया है, ये भी चेक करिएगा। अगली चीज़ आपको ये चेक करनी है, आपको प्ले स्टोर में जाना है, इसके होम पेज पे आइए, आपको मिलेगा ऊपर एक गोल आइकन, इस पे आपको टच करना है। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा जिसका नाम होगा मैनेज ऐप्स एंड डिवाइस, इस पे टच करिए। आपको मिलेगा यहाँ पे मैनेज, इस पे आइए और आपका कोई एप्लीकेशन यहाँ पे डाउनलोड हो रहा होगा या अपडेट हो रहा होगा। ऑल ऐप अपडेट में जाइए, यहाँ देखिए, या आपको मिलेगा यहाँ पे मैनेज, इसमें आइए, आपको शायद यहाँ पे मिल जाएगा। तो चेक कर लीजिए और उसको फ़िलहाल रोक दीजिए। अब यहाँ पे आप अगला तरीका फॉलो करें, आपको फ़ोन की सेटिंग में जाना है, अपने फ़ोन में सेटिंग्स को खोलिए, नीचे की तरफ आइए, आपको मिलेगा यहाँ पे एक ऑप्शन जिसका नाम होगा ऐप्स। डायरेक्ट इस ऑप्शन को ओपन कर लीजिए। यहाँ पे आपको मिल जाएगा मैनेज ऐप्स, ये आपके सारे ऐप्स ऑटोमेटिक यहाँ पर शो हो जाएंगे। तो इस पर टच करिए और आपके पास ऐसा पेज आएगा। नीचे आइए, आपको मिलेगा यहाँ पे एक ऑप्शन प्ले स्टोर या गूगल प्ले स्टोर, उसे ढूंढिए और ओपन कर लीजिए। तो हम ओपन कर लेते हैं, यहाँ पे नीचे की तरफ है वो, तो यहाँ पे ये रहा, इस पर आप टच करिए, आपको मिलेगा यहाँ पे स्टोरेज या नीचे की तरफ देखिए, इस पर टच करिए और क्लियर डेटा कर दीजिए, और क्लियर डेटा कर दीजिए, ओके कर दीजिए। और अब आपकी दिक्कत हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगी और आपका जो प्ले स्टोर है उसमें से कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड होने लग जाएगा। शायद आप समझ गए होंगे, चाहे तो आप इसे ट्राई कर सकते हैं और बाद में कमेंट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।